हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एलके अकेडेमिक आज हम डिसकस करेंगे करन्ट अफेर्स एप्रिल फोर्थ विकेल राइट तो लेट्स स्टार्ट विट फर्स्ट न्यूज हमारी पहली न्यूज है कि अब भी रिसेंट थी केवी आईसी खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन विलेज इंडस्ट कमीशन ने जम्णुएन काश्मीर को सबी बाकी सबी स्टेट्स और इन टरीटेशंस से आगे रखा है किसके अंडर में सेल्फ इंप्लोएमेंड अंडर दन पदानमंतरी इंप्लोइमेंट जर्नेरेशन प्रोग्राम हमनें पदानमंतरी इंप्लो पर उपड़ से देखे कि जो भी कोई पर्सन को अगर कोई बीजनेस करना है मेनिफेटर सेक्टर के अंदर या तो सर्विस सेक्टर के अंदर में और अगर उसको लून चाहिए उसके लिए तो वो डारेक्टली बैंक के पास जाने की बज़ा अगर इस किन के अंदर में उसको एंडूल करता है तो सबसे पहले उसको क्या करना पड़ेगा कि डेवलोप्मन했는데 के पास घाना पड़ेगा एक संस्ता है कि जो और पर सबसे कि आपको लोंब करेंगी और जो बेंग फॉर एक्जम्बल आप 20 लेक की लोन की डिमांड करते हो बेंग आपको 20 लेक की लोन दे देती है लेकिन अगर आप चेटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको 15% जो 20 लेक की जो प्रिंसीपल अमांट उसके उपर 15% आपको डिस्काउड मिल जाएगा और अगर आप अग्धर के टीकेट के अंदर बीलोंग करते हो राइड तो आपको कितना परेज्ड इसकॉंड मिलेगा 25% राइड तो आपको 20 लेक एजर लॉनतों मिल जाएगा लेकिन आपको लोन का रीपेमेंड कितना करना एक कि ट्वेटी लेक का 85% 15% माइस होगा 35% कितना होगा 17 लाग आपका लोन का रिक्मेंट इतना ही करना है यह स्कीम थी कि अगर आपको कोई बीजन अच्छा प्रिस करना है तो जितने भी अमॉंट के लोन लेना चाहते हो उसमें पुछ डिसकाउंट हो जाएगा आपके कास्ट के अकोडिंग अगर आप इस स्कीम के डर में एंडॉल करते हो राइट तो अभी रिसेंट है और यह पूरी स्कीम यह प्रदान मंतरी इंप्लेमेंट जनेशन प्रोग्राम यह पूरी स्कीम पूरे देश के अंदर कौन इंप्लेमेंट करवाता है खानी एन विलेज इंदस्टी कमिशन यह संस्था इंप्लेमेंट करवाती है तो इस संस्था के अकोडिंग कि इंडिया के अंदर प्रदानमंतरी इंप्लेमेंचन प्रोग्राम इस स्कीम के अंदर में कौनसे स्टेट ने और कौनसी युदिन टरिटरीस ने सबसे ज़्यादा manufacturing units and service units को established किया है तो answer है Jammu in Kashmir Jammu in Kashmir ने इस genome का सब्से ज़्यादा benefit उठाया है accordingating to the KV Diese जँमब्य काlles ने जो बड़े-बडे states हैं उत्तरप्रदे अंध्य प्रदेश तमिलों नाडव एंद कुज्रात उसको भी पिछय छोड़ दिया हैς ड़न टकल जम्राफ के अंदर लास्ट येर 21,640 मेनफेक्शरिंग गा मैन्फेक्शरिंग और कोटीश इस्की के गए और जाप मेंफेक्शरिंग अंदर тоб्ल लास्ट जे मैं पॉर्टे घ्डीट गाएर कि one 21640 तो अक्यरे जम्व इंकास्पिर के अंदर ही एस्टाबिस किये गया है जो बाकी जो बड़े-बड़े स्टेट से उनको भी उसने पीछे छोड़ दिया है तो राइट तो एक्जाम पॉइंट अप्वी से के अकॉरिंट तो के वी आई सी पदार मंत्री के इंप्लेमेंट जनेशन प्रोग्राम को इंप्लेमेंट करने के अंदर सबसे आगे कौन सा स्टेट और यूनिन टरिटरी है जम्व इंकास्पिर उसने कितने मैनेफेचरिंग और सर्वेस अनुट्स को एस्टाबिस के लास्ट फाइनांस लेर के अंदर 21640 जो हमने प्रिव प्रोग्राम के अंदर जो डेटा देखा था कि उसके द्वारा उस स्कीम के द्वारा टोटल पूरे फाइनांस लेर 2021 के अंदर टोटल 8.25 लेक 8.25 लेक नए लोगों को जॉब मिली थी जो भी एक लाग से ज्यादा मैनिफेचरिंग और सर्वीस उनिट को अप्रुमेंट द मिली थी राइट तो उसमें से 1.73 लेक न्यू इंप्लोमेंट जस्ट अकेले जम्मो इन कास्मिर के अंदर ही हुआ है 2021 के अंदर तो ये भी सबसे हाइस्ट लोगों को जॉब मिला है इस स्कीम के अंडर में की 8.25 लेक जॉब जो पूरी स्कीम के अंडर में लास्ट येर मिल दिया गया था 3360 नए यूनिट्स को एस्टाब्लीज करने का और उन्होंने कितना टार्गेट एच्यू किया है 21,640 उन्होंने ये एस्टाब्लीज करें नए मैने फेचरिंग उनिट्स और सर्मिन दोनों को मिला के बाद करें तो राइट और जम्मो इन का स्मिर ने टोटल 201 करोड रुपया capital उसके अंदर 2101 करोड रुपय का लोन दिया है मैंने ये scheme के अंदर में आपको समझा आ था कि इस scheme लौन के अंदर कंसेशन प्रोइड कर वाती है टोटल प्रदानमंत्री इंप्रोइमेशन जन्नेशन प्रोग्राम के नर कितना लौन लिया गया है जमुन कास्मेर के अंदर टोटल कितने पैसे प्रोवाइड किया गया है 467 करोड एक सो एक करोड में से के वी ऐसे के तोरा 467 करोड प्रोड किया गया है अलग-अलग कंपनी सो एस्टाप्रिस करने के लिए और के बात करू तो के वी ऐसे का फूल फॉर्म है खादी एंड विलेज इंडस्रीज कमिशन जो स्टेट्यूटरी बोडी है जो पार्लामेंट एक्ट नंबर 61 ऑफ 1956 के अंडर में उसको एस्टाप्रिस किया गया था और उसको फिर अमेंड किया गया 1987 के अंदर और उसके बात फिर सा अमेंड किया गया 2006 के अंदर राइट तो के वी ऐसे कॉन से एक्ट के अंदर और आप गया जो पहले क्या था यह संसा का नाम कि अंडिया खादी एंड इंडर्स इस बोड उसको फिक टूक ऑवर किया 1957 के अंदर और के वी एसी का अब्जेक्टिव क्या है यह संसा को एस्टाप्रिस करने का अब्जेक्टिव क्या है कि तो मुस्त इंप्रमेंट इंद समझाया था पूरी स्कीम के अंडर में और जम्मू कास्मेर के अंदर 1.73 लैक नई इंप्लिमेंट हुई है इसका मेन अब्जेक्टिव तो बूस्ट इंप्लिमेंट इंद कंट्री तू प्रमोर्ट प्रमोर्शन इंद सेल अब खादी अर्टिकल्स तू के टर्टर टू सेल कि जो अंडर प्रिविलेज लोग है उनको यहां पर सपोर्ट किया जाता है कि वह कुछ इनोवेटिव प्रॉडट्ट डेयलोप कर सके और अपनी आज इवी का जिवन जुरुएत की चीज़ें चला सके अभी बात करें की वीएसी के फंक्सन के बारे में तो की वीएसी का फ खाधी एंड विलेज इंडेस्टी जो खाधी विलेज इनसी के जो प्रोग्राम है उसको वह प्लान करता है और इंप्रीमेंट करवाता है और इट कोरिंट सुट समार्टीपल इजन्सी डेट आर एंगेजि़ इन दूरुरल डेयलोप्मेंट फोर तो सवल इनिसिटिविट respect to the khadi and village industries in the rural areas कि जो khadi and village industries के related जितने भी agencies है right उसको वो develop करते हैं उसके साथ कोड़ियंड करके rural development के अंदर एक बहुत ही बड़ा role play करता है khadi and village industries commission right it maintains a reserve for the raw materials that can be further promoted in the supply chain right कि यह जो पुरी industries के अंदर khadi and village industries के अंदर जितना भी raw material चाहिए उसको थोड़ा reserve भी रखता है ताकि supply chain के अंदर वो कभी इंटरप्शन ना हो right it is in creating the common service facilities that help in processing of the raw materials right यह जो raw materials है जो कुछ raw materials जो reserve भी करती है KVIC उसको process करने के लिए वो facilities भी provide करती है industries को it is the marketing of the KVI products through the artisians and other avenues कि जो खादियन वीरेचिंड इंडिस कमिशन के अंदर agencies develop होती है उनके products को marketing करने के लिए वो facility provide करती है वो support provide करती है right it creates the link with the multiple marketing agencies for the promotion and the sale of the KVI products right it encourage and promote the research and development in the KVI sector KVI sector can the research and development को भी encourage करती है यह संसा and it brings the solutions to the problems associated with the KVI products by promoting the research studying and enhancing the competitive capacity right कि जो कोई products को develop करने के टाइम कोई भी जो problem साथ तो उसका solutions लाने में वो मदद कर रही है वो जो भी संसा के भी ऐसे एक अंडर में काम करती है right उनको it also helps in providing the financial assistance to the individuals and institutions related to the khadi and village industries यह जो स्कीम है यहाँ पर financial assistance प्रोबड किया जा रहा है ना कि आपको लोन तो बीस लाग के लोन के डिवान करते हो और आपको उसके उपर 15% principal के उपर discount मिलता है मतलब आपको पैसा मिनेगा 20 लाग का अलेकिन आपको पे करना है बीस लाखा 85 परसमाल 17 लाखा राइट समझ में आया ओके यहां पर financial assistance प्रोबाइड करती है तो बाकी के 15 परसंट कॉन प्रोबाइड करेगी तो QVAC बैक को प्रोबाइड करेगे राइड इंफोर्षिस था गाइड लाइस तो कंप्लाइड विड प्रोडग्स स्टांडर्स टू इनिमेंट प्रोडुक्शें साप उप्वीड बनाती है राइड यह सभी चीजह जो के वी एसी के functions है कि वो उसके उपर ध्यान रखती है उसके objectives मैंने आपके साथ discuss किये कब establish की गए थी वो मैंने आपके साथ discuss किया और के वी एसी के द्वारा ही ये scheme implement कर जा की जा रही है प्रदर मंतर implementation program जो लास्ट लेक्चर में हमने पूरा detail में किया था और इस बार इस week के अंदर उसी scheme के अंदर सबसे ज़्यादा manufacturing and service unit कहां पर establish की गए है 2021-22 के अंदर जंबुन काश्मीर के अंदर राइट तो आइटिंग आपको इन यूस के अंदर समझ में आया होगा ओके बहुत important news है ठीक है next news हमारी next news है smart cities india expo 2022 smart city india expo वो combine करती है transformation technology को essential pillars of the urban development के साथ के technology को urban development के लिए जो essential pillars है उसके अंदर हम maximum use कर सके इसके लिए यह expo हर साल organize किया जाता है smart cities india expo exhibition होता है कि जो urban development के लिए जो भी चीज़ जरूरी है वो चीज़ के लिए जो भी कोई company कोई innovative product लेके आता है तो वो यहां पर exhibit कर सकता है और कौन-कौन से essential pillars है urban development के लिए तो है green buildings clean energy clean environment water urban mobility and the use of the smart ict for the resource optimization and making the city smart and sustainable यह pillars है urban development के तो अगर इस topic के ऊपर कोई company कोई organization कोई innovative product लेके आता है तो यहां पर वो एक्सपो के अंदर exhibit कर सकता है right 2015 से यह एक्सपो होता है तब से यह smart cities india expo has grown to become the easiest largest expo and conference on the particular topic right smart city india expo conscious also organized किये रहता है 2015 से तब से इसे वो इसा का largest expo बना हुआ है right okay it is इंडिया स्टेक्नोलोजी एंड इंफ्राइटर इवेंट तो एक्सलेटर नेशन बिल्डिंग नेशन बिल्डिंग के अंदर जो इंडिया का सबसे बड़ा largest technology इंफ्राइटर इवेंट है तो क्वान है स्मार्ट सिटी इंडिया एक्सपूट रइट जो 2015 से अलिब्रेट किया रहता है तो उसी इवेंट के दोरान कुछ अवर्ड भी दिये गये है स्मार्ट सिटी अवर्ड दिये गये है 2022 देखो हमने थोड़ टेम पहले स्मार्ट सिटी अवर्ड की ही बात करे थे लेकिन वो 2020 कि जो घ्रट के अंदर जो कॉन्फ़रेंश वहें था स्मार्ट सिटी कॉनद उसी के दोरान स्मार्ट ट्यूस बांभ दिये गये थे देख Freddie अभी स्मार्ट सिटी अवर्ड बाइस दिये जा रहा है ए रह की इसके भीच में confused नहीं हो रहा है Smart Cities India 2022 Awards are one of the kind platform that honors recognizes and the increased individuals, policy makers business, multiplities government organizations and the associations for their efforts in both the urban and rural sector. कि जो urban and rural sector के development के लिए जितने भी लोगों ने काम किया है उनको honor करने के लिए उनको recognize करने के लिए उनको encourage करने के लिए Smart City Award दिया जाता है और यह expo जो होता है, तीन दिन का expo होता है अभी awards के बारे में बात करो तो awards बहुत सारे categories के अंदर दिये गए है आपको सभी categories के awards को याद रखना है मुझे पता है cost to benefit ratio बहुत कम है लेकिन एक एक mark भी बहुत important है इसलिए एक दो बार पढ़ो कि आपको थोड़ा सा आइडिया आ सकता है एक्जाम में option दे के राइट ओके तो based water management category के अंदर कौन बना है solinas integrity private limited और उसका जो project है pipeline management project for the 24 by 7 water supply इस project के लिए उसको based water management award दिया गया city innovation के अंदर उज्जेन smart city limited को यह award दिया गया है उसका एक project है digital center उसके लिए right covenant in recovery innovation award के लिए जबलपूर्ट smart city limited को award दिया गया है क्योंकि उसका एक project है leveraging the ICCC against the coordinating pandemic उसके project के लिए उसको यह award दिया गया है digital city के लिए new town कलकता green smart city corporation का अवर दिया गया है उसका project का नाम digital services in the new town कलकता गवनन्स and economy के लिए पिम्प्री चीचवाड जो smart city limited है उसको यह award दिया गया है उसका जो project का नाम है smart sard थी तो एक्जाम पॉइंटों की से यह कैसे important है कि based water management का smart cities award किसको दिया गया यह संस्ता को उसका project का नाम क्या है तो यह depth equation आ सकता है तो ऐसा बहुत सारी categories है कि smart waste disposal and clean city smart city of the year किसको दिया गया smart city of the year उज्जन smart city limit को यह award दिया गया है फिर बेस city leader of the year तो यह है अथार आमिर खान IS जो CEO है स्रीनेगर smart city limited के बराबर मतलब बेस city leader of the year कौन है city के जो leader मतलब यह CEO है स्रीनेगर smart city limited के अथार आमिर खान उनको यह award दिया गया है फिर safe city के बारे बात करें तो देहरादून smart city limited smart urban mobility के बात करें तो सिल्वासा smart city limited smart energy project के बात करें जबोईपूर smart city limited को smart parking initiatives के बारे बात करें तो indoor smart city को यह award दिया गया है और public private partnership की बात करें तो indoor smart city को अगें यह award दिया गया है तो इसके projects भी एक पर पढ़ लेना और यह सभी एक दो बार पोड़ों की थोड़ा बहुत idea आजाएगा ओके smart cities की बात करूँ के smart city mission की बात करूँ तो नोटल 100 cities को हमको develop करना है कब तक 2030 तक और periods की range 2019-2030 तक हमको 100 cities को develop करना है smart city बनाना है and as of 2019 तक the effective cumulative completion rate of the oil project जो हमको smart city mission की से achieve करना है तो अभी तक कितने projects complete हुए just 11% 2019 से अब तक के बात करें तो and हाँ हमको यह project कब तक करना है 2030 तक का हमाना target है right के as of March 2022 3577 projects had been completed out of the total of 6939 tender projects total 6939 को project को tender किया गया उसमें से 3577 projects को ही यहाँ पे complete हुए है are utilizing the 60,000 करोड आउट अपर टोटल रिर्ड़ कोस्ट अप द वर्लैंटी वन थाउजन टू नटी नटी फूर करोड right मतलब smart city mission को पूरा 2019 से दू अटी से तक कितना पैसा अलोकट किया गया है एक लाख 91,000 करोड रूपया अलोकट किया गया है उसमें से अभी 60,000 करोड का utilize किया गया है तो आपको यह budgetary allocation को कितना budget दिया गया है चार साल के लिए 1,091,294 करोड यह depth question हो सकता है तो I think आपको यह news के अंदर समझ में आया होगा हमारी next news है कि अभी recently Megalaya जो planning department है Megalaya का उसका जो एक e-proposal system Meg EA Meg EA MEGA को अभी एक award दिया गया UN award as a champion project मेग EA का full firm क्या है Megalaya एक इंटरप्राइस आर्किटेक्ट्चर implementation एक e-proposal system है एक key initiative of the planning department of the government of the Megalaya has been selected for the UN world summit on the information society prices उसका जो एक champion project है उसके लिए वो select किया गया है right exam point office है कि अभी recently UN world summit on information society prices UN world summit on information society prices 2022 के लिए in the champion project के लिए इसको select किया गया है तो Megalaya के जो e-proposal system है उसका नाम है make enterprise architecture उसको select किया गया है है जो इसको परहें प्राइस की बात करें कि world summit on the information society prices यह उसका 11th edition है right 11th edition है और Meg EA को select किया गया है और उसके अलाबा जैसे इंडिया का मेगा प्रोजेक्ट है उसके अलाबा ऑस्टेलिया आर्जेंटिना इन चैना से भी कुछ बहुत सारे प्रोजेक्ट को यहां पर select किया गया है इस चैंपियन प्रोजेक्ट के अंडर में राइट ओके फिर make EA has been selected among the top 360 projects across the globe top 360 projects में से यह प्रोजेक्ट को select किया गया है और total 18 winning products along with the 72 champion products will be recognized with the world summit on the information society prices ceremony which will be held at the कहां पर होने वाला है जो डब्ली एस फॉरम 2022 और गिने होने वाला है ना 31 में 2022 तक तब यह अवर्ड को दिया जाएगा जस्ट अभी selection while अवर्ड दिया नहीं गया है लेकिन अवर्ड कब दिया जाएगा जब WSIS forum का event होगा 31 में 2022 को तभी उसी event के अंदर यह अवर्ड दिया जाएगा अब इस में यह क्या है यह एक प्रपोजल सिस्टम है लेकिन वह क्या है कैसे वर्ड करता है मैं आपसे उसके बारे बात करूं कि में यह एक फ्लैक्सेट प्रोग्राम है में गलाया का और वह 2019 के अंदर एस्टाब्रीश किया गया था उसका aim है करें आपसेट उसका बनाया गया था इंडिया का इंटरप्राइस अर्किर फ्रेमवर्क इसका उपर बेस यह इंडिया का पहला प्रोजेक्ट है और यह सपोर्ट किसके त्वरा किया जाता है नेशनल इगावशन दिवीजन के त्वरा उसको सपोर्ट किया जाता है और यह जो फॉरॉम है जो एक 31 में को जो और गिनेश होने वाला है है WSIS फॉरॉम और उसी के इस फॉरॉम के दोरानी यह अवर्ड दिये जाने वाला है इस वर्स लार्जेस्ट एन्युवल गिर्दरिंग अप्ट इंफ्रमेशन और कॉम्टिकेशन टेखनोजिया आइसीट फॉर्ट डेलोप्मेंट कॉम्यूनिटी कितने भी सेक्टर है आइस सब साथ में बिलके यह पूरा फॉर्म को और बहुत बड़े माइने में क्योंकि बद सभी ग्लोबल लेवर की और और मेकलाए की बात करें मेकल का क्या है सिलों उसके कवर्णर का नाम है सत्यापाल मली और उसके चीफ निसकर नाम है पॉन्डान संग्मा तोड़ी से न्यू तो हम उसको सिंप्लिफाई कर देते हैं एक बार फिर से किस तरीके से क्विस्टन आ सकते हैं कि अभी रिसेंट्री यह यून अवर्ड एस चेंपियन प्रोजेक्ट वो किसको मिला गया तो अभी वो मेगा मेगल है एंटरप्रेस अर्किटेक्टर को यह अवर्ड दिया गया सब्सक्राइब करें कि यह जो मेगा है एक फ्लेक्सिंग प्रोग्राम है वो कब लॉंच किया गया था उसको कौन सब्सक्राइब करता है वो इंडिया की निशनल इंटरप्राइस अर्किटर फेर्मवर्ड के ओपर बेस है और यह जो पूरा अवर्ड सरीमनी है वह डब्ली एस फॉर्म जो 31 में को और्ग्रेस होने वाला है उसके दोरान यह अवर्ड दिये जाएगे अलगरा सं सी संसार साथ में मिलके बनाया है तो इसको एक प्लोन एकडी एक वी संसार में बनाया है ओके तो आए नियुक्त में आया होगा करें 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 करते हैं कि अपिछ नेक्स्ट न्यूस है अभी रिसेन्थ ली युके के जो प्राइम मिनिस्टर है बोरीस जॉन्सन नें मू Nah Nepal आये थे इंडिया के यह उनकी असे प्राइम पहले विजिट थी इंडा के अंदर ऊफ रजब प्राइम मिनिस्टर है युके sill deity पीएम टू विजिट तो गुजराथ गुजराथ क्यों विजिट करने वाले बिटीज के पहले पीएम बने और उन्होंने अभी कौन-कौन सी जगह कौन-कौन सी सेक्टर के अंदर कि एक एक इम्माइयों साइन किया है वो एक्जाम-पॉंट-फिश से इंपोर्टन्ट है तो बहुत ही ध्यान से आपको देखना है कि आपको इसके अंदर कंफ्यूज नहीं होना है कि एक मिनिश्ट्रेण किया गया और उसकी जो एक्विरंट संसा होती है UK के अंदर Foreign Commonwealth and Development Office of UK इन दोनों के बीच में एक MOU साइन हुआ for the Global Innovation Partnership के लिए अंडर तीज कि बोद दो साइड्स अग्रीट टू को फाइनन्स अप्टो 75 million pound as a Global Innovation Partnership Fund की एक fund बनाए गाएगा इंडिया और UK के द्वारा G.I.P. Fund की उसके अंदर दोनों साइड कितना डोनेट करेगी 75 million pound right Minister of Action Office and Foreign Commonwealth and Development Office of the UK किसके लिए यह fund बनाए जाएगा to support the transfer and scale up of the climate smart sustainable innovations to the third countries इंडिया और UK के अंदर तो दोनों support करी रहे हैं जो innovations है जो smart solutions है लेकिन जो least developed countries है कि जहाँ पर innovations ideas बहुत सार है लेकिन उसको implement नहीं किया जा सकता द्यूटू the financial problem तो उस countries के लोगों को यह G.I.P. Fund में से पैसा दिया जाएगा और जो जिनके पास भी यह कुछ ideas होगे तो टास्ट पर्द टेक्नोलोजी तो स्केल अब अप्ट क्लाइमेट स्मार्ट सस्टेनिबल इनोवेशन तो उनको financial support इस fund में से किया जाएगा तो एक G.I.P. Fund establish करने के लिए इंडिया और युक्य के बीच में इनोवेशन होगे और स्पेशली इंडिया की तरफ से ministry of external affairs और युक्य की तरफ से foreign commonwealth and development office यह दोनों संस्था नहीं यहां पर इमोवेशन किया है राइट ओके यह G.I.P. Fund की बात करूँ इस ऑल्से इंग तो इस दे अडिशनल 100 million pound from the market to support the Indian innovations के Indian innovation को support करने के लिए G.I.P. Fund 100 million dollar extra raise करने बाले मार्केट के दर राइट ओके फिर दूसरा है के मोवेशन किया गया Global Center for the nuclear energy partnership के लिए nuclear energy partnership के लिए और वो किसके किसके वीच में सा यह मोवेशन किया गया Department of the atomic energy government of the India and the Department of the business energy and the industrial strategy UK यह दोनों संसा के द्वारा यह Global Center for the nuclear energy partnership के लिए अभी partner MOU sign हुआ है तो इंडिया की संसा है Department of the atomic energy and UK के संसा है development of the business energy and the industrial strategy के दूनों के द्वारा यहां पर पार्टनर्शी किया गया है for the nuclear energy के लिए partnership किया गया है अध्यक्स की चेर यहां पर सांब एस्टबर्स की जाएगे कहां पर जो ब्रिमिंगम City उन्यूर्सिटी है UK के अंदर महां पर इंडिया की एक इंडिया के मतलब कोई expert वहां पर जाके कुछ training ले वहां से कुछ सीखके फिन यहां के students को वह applicable करवाए तो इसके लिए एक चेर एस्टाब्स की जाएगी कहां पर ब्रिमिंगम City उन्यूर्सिटी के अंदर तो यह चेर किसके द्वारा Indian Council of the Culture Relations एंद ब्रिमिंगम City उन्यूर्सिटी के द्वार यह MOU sign किया गया है कि Indian Council of the Culture Relations से कोई representative वहां पर जाएगा वहां के culture को मतलब वहां के जो methods तो और तरीके होते है वो grasp करके फिर यहां के students को वो उसके बारे में समझाएगा तो एक short term chair एस्टाब्स की जाएगी कहां पर ब्रिमिंगम City उन्यूर्सिटी उसके लिए Indian Council of the Culture Relations ने यहां उसके साथ partnership की राइट दूसरा के मैं किया है इन दे फिलब तो offshore wind development तो offshore wind development offshore और offshore दो टाइप के wind project होते है और offshore मतलब जो land के ऊपर जो होते हो और offshore मतलब जो जो सी है उसके बीच में जो विन प्रोजेट होते है उसको offshore wind project बोलता है तो offshore wind के बीच में MOU sign हो है तो for the offshore wind development की लिए इंडिया के अंदर राइट तो इंडिया की तरफ से consistent sign nation issued for the wind energy और वो कंसी मिनिस्ट्रे के अंदर में काम करते है मिनिस्ट्रे नियूब और रिदियूम एनर्जी के अंदर में और UK की तरफ से हैं offshore renewable energy catapult UK राइट ओके और एक MOU है कि जो sign किया गया है foreign commonwealth and development office जो British high commission का है and the Adani group के बीच में जो इंडिया से बिनों करती है for the creation of the Kevening Adani scholarship on the artificial intelligence को डेलोप करने के लिए Adani group India और foreign commonwealth and development office British high commission के बीच में MOU sign हुआ है under this MOU Adani group will be provide two lakh pound every year through five scholarships for the Indian graduate students for studying in the master's degree in the UK and Adani group के द्वारा two lakh pound every year provide किया जाएगा for the five scholarships के लिए जो Indian graduate students है जो UK में जाके master कर सकता है तो उसमें हर साल five scholarships यहां पर provide की जाएगे Adani group के द्वारा उसके लिए Adani group और foreign commonwealth and development office के साथ partnership हुई है उसके अलाबा इंडिया और UK ने sign किया एक new defense cooperation agreement for the closer security ties and the easier procurement of the weapons और इंडिया ने रिफम किया है their commitment को to cyber security partnership for the vision 2030 for an open accessible secure and the peaceful cyberspace in the Indo-Pacific region के अंदर cyber security बनी रहे है उसको maintain करने के लिए उसको enhance करने के लिए जो इंडिया रूकरी का जो वीजन है 2030 का उसके बीच में उन्होंने यह partnership को री अफम किया है अपने commitment को री अफम किया है उसके अलाबाद JCB का नाम सुना होगा जो JCB इंडिया जो एक अपना नया plant establish कर रही है कहां पर बोड़ोद्रा गुजरात के अंदर और यह टोटल नौसो नियो करोड का एक factory है कि जो बोड़ोद्रा गुजरात के अंदर establish होने वाला है JCB जो UK की company है तो उसका जो उड़काटन जो किया गया है तो किसके द्वारा गुजरात के CM परिंदर पटेल के द्वारा और British Prime Minister Boris Johnson जो जब उन्होंने गुजरात को विजिट किया तब उसका उड़काटन किया वाड़ोद्रा गुजरात के अंदर और यह JCB की six factory है इंडिया उन्हें कितना कर दिया है इंडिया के अंदर 1 billion pound से भी ज्यादा तो इतने मयूस जो बोरिस जोंसन जो इंडिया के अंदर विजिट करने के लिए आये थे तब उन्होंने इंडिया के साथ इम इतने मयूस राइन किया है आपके exam point of view बहुत important है कि अभी recently जो बोरिस जोंसन आये तो इन्होंने इस sector के अंदर for example global innovation partnership के लिए किसके साथ partnership की और nuclear energy किसने किसके साथ partnership की राइट अधानी ग्रूप ने किसके साथ partnership की तो यह सब चीज़े आ सकती है तो I think आपको इन्होंस के अंदर समय में आया होगा हमारी next news है कि अभी recently निश्टनल पंचायती राज दे celebrate किया गया और वो कब celebrate किया जाता है 24th April 2022 को हर साल celebrate किया जाता है तो निश्टनल पंचायती राज दे के हम बात करें तो हर साल 24th April को celebrate किया जाता है और किसके द्वार ministry of पंचायती राज के द्वारा और हमारे minister of पंचायती राज कौन है वो आपका homework है कि हमारे minister of पंचायती राज कौन है ठीक है तो ये day क्यों celebrate किया जाता है to celebrate the constitutional status of coded to term पंचायती राज system of India कि जो पंचायती राज सिस्टम को जो constitution status दिया गया उसी के commemoration के अंदर हर साल 24 एपरिल को baixo पंचायती राज के द्वारा ए two पंचायती राज किया जाता है क्योकि इस दिन 24 एपरिल और पंचायती राज system को constitution के अंडर कि 1950 के अंदर जो 73rd amendment करके constitution के अंदर इस पंचायती राज है सिस्टम को सहौन सिस्टम को अंग्लूड किया गया था राइच और सेवंटी थाड़ अमेंगमेंट किए यहां सिस्टम के अंदरuli सेफ़ेक्टी फो गया 24 एपडी से 15 स सह ने शसेबरेट किया चा tö सबसे पेले यह पंजादिरा सिस्टम का पंचेटेशन के अंदर पंजादिरा सिस्टम को इंपलेमेंट के अंदर और 1993 के बाद जब यह कंस्विशन के अंदर एड किया गया फिर उसके बाद पूरे कंट्री के अंदर यह सिस्टम को इंप्रिमेंट किया गया तो आई थिंग आपको इस जो पंचे दिराच डे है उसके थोड़ी बहुत इस्टरी के बारे में पता चला होगा और उसी दिन के दोरान जो अभी 2022 के जो निशनल पंचे दिराच डे था 24 अपर युदर बाइस के ऊपर पीम मोदी जम्मुइन कास्मिर को विजिट करने के लिए गये थे और उन्हें ने वहाँ पे निशनल पंचे दिराच डे को सेलेब्रेट भी किया और उसी दिन उसी दिन पीम मोदी न दिटेश में विट इंडेट इन रिसी विंग और डे मेनिफिट अपर सेंटर स्कीम इजी तो पाली पंचायत जो इंडिया की पहली पंचायत बनी कि जहां पर कार्बन न्यूटल बन गई है कार्बन न्यूटल मतलब जितना कारबन एमिसर वहाँ पे होता है उतना ही पंचायत को पे मुदी ने विजीट भी किया पे मुदी ने वहाँ पिद्गदन किया 500 पान सो कीलोवट का सूलर्व प्रान की जो आं कारबन न्यूटल पंचायत की ऊपर उन्होंने इन वलिवरेशन किया और उस ये 500 प्राइब पाली इंदर रेकोड त्री वीक टाइम यह तोटल डेलोबेंट पॉजट का अनौंसमेंट किया है और वहाँ पर उन्होंने स्वामी तुव स्कीम के अंदर स्वामी तुव स्कीम का फुल फॉर्म बहुत ही पूछा जाता है एक्जाम के अंदर स्वामी तुव स्कीम के अंदर है ना के फॉर्म के पास कितनी रांड होल्डिंग है। उनका इक बाद डेटा लेके स्टलेट के पॉर्म ने जाता है टाकि उनको फिचर में कोई लोन लेना हो और कि फीचर में उनकी कोई कोई लेंड है उनका जिसके उपर हख है कोई डूसरा और ना कर ले इसके लिए उनको प्रॉपटी कार्ड दिया रहाता है स्वामी तर्व्किन के अंदर बहुत सारे फार्मर्स की यह पर रॉपटी कर्ड दिस्रिबूट चिया पीम मोधी ने जमुल कास्मिर के दोरान उसके अलावा उन्हें एक initiative को launch किया है Amrish server अमरीज server के अंदर हर एक district के अंदर 75 water bodies को establish किया जाएगा और यह 75 water bodies जो 75 server है वो हर एक district के अंदर कब तक establish किया जाने वाले है 15th August 2013 तक ति इसके लिए उन्हें एक initiative launch किया है Amrish server जहां पे 75 water सब्सक्राइब करें तो आपको इन्यूस के अंदर समझ में आया होगा निशनल पंचे तिराज दे और पी एम मोदी ने जो जंबूइन कास्मिर के अंदर विजिट किया और उन्होंने वहाँ पे क्या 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 इन्यूगरेशन किया कौन सी स्कीम को लॉंच किया वह सबी ची से कि अभी रिसेंट नी इन्दी को बिकम्स फर्स्ट एरलाइन तो यूज दे इंडी दीनियस निविकरेशन सीस्टम गगन गगन जो एक नेविकरेशन सीस्टम है जो इंडिया ने खुछ से बनाई है उसको यूज करने वाली पहली एलाइन कौन बनी इन्दीगो रहेट अ लेंड हो रहा था तब उसने ये निविकरेशन सीस्टम का यूज किया गगन का फुल्फर्म क्या है जीपीस एडिन जियो ऑगमेंटेट निविकेशन रहेट और उसको किस ने बनाया है एरपोर्ट ऑथरीटी ऑफ इंडिया एंड इंडिया इंडियन स्पेस रिशर्च और इंडिया और इस सरुने साथ में मिलके ये निविकरेशन सीस्टम गगन बनाया है और इसका यूज करके अभी लेंडिंग एक्टिविटी कंपेट की इंडियों ने जो पहली एर्लाइन बनी गगन को यूज करने वाली गगन इस यूज तो प्रोबाट दर लेटरल एन वर् चाहिए आरेक्राफ एप्रोचिंग और रन्वित फोल एंडिंग जब एरक्राफ लेंडिंग की लिए अपरोच करता है तब लेटर एन वर्टिकल गाईडेंस को नोडिकर करता है गगन तो लेंडिंग के लिए बहुत इंपोर्टन यह निवेशन से इस्टम कि जो वर्टि के नीचे कितना एरिया बागी अगर आपको उसका अंदाजा नहीं रहता तो हम जो स्पीड जो मेंटेन करनी पड़ती है जब हम रन्वे के ऊपर लेंड होने इस्टूमें लिंदिग शिस्टम फंक इंस्टॉल के बड़े-बड़े एरपोर्स होते हैं वहाँ पर लेंडिंग के लिए एक गाइड़न्स प्रोवाइद करने लिए एक शिस्टम लॉझ इंस्टॉल होती है। उस system का नाम क्या है instrument landing system लेकिन जो small airports है वहाँ पर यह system नहीं होती है तो तब यह system काम में आएगे गगन जो नभी किसा system है वो राइट गगन will modernize the airspace, reduce the flight delays, save the fuel and improve the flight safety तो director general of the civil aviation has issued a mandate for the all aircraft registered in the India after July 1st 2021 to be fitted with the Gagan equipment Director general of the civil aviation ना अभी issue किया है एक mandate for the all aircraft registered in the India कि after 1st July 2021 कि उनको fit किया जाए विता Gagan equipment के साथ उनको fit किया जाए तो यह जारी कर दिया था कि अभी सभी जो aircraft जो राइस्टर है इंडिया के अंदर उनको गगन जो equipment उसके साथ फिट किया जाएगा रैट लगवागन कि एक्विमन उसके अंदर फिट किया जाएगा रैट तो यह लेंडिंग परपस के लिए बहुत काम में आएगा तक रगन क्या है लगवागन इसन एक्रोनियम उसका फुल फॉर्म है GPS अदर जीओ अग्मेंट नेविगेशन अधिश यह जो सिस्टम है ऐसा नहीं कि इंडिया के अंदर ही काम करेगा जो नेवरिंग फ्लाइट इंपरमिशन सिस्टम रीजियन है वहाँ पर भी यह सिस्टम काम में करेगा रैट गगल इसा सिस्टम ऑब शेटे नाइट एंड ग्राउंड सेशन देट प्रवाइड जीपीस के द्वारा आप इतने एक्यूरेट नहीं मेजर कर पाते हो तो इसके लिए वह करेक्शन यहां पर गगन सिस्टम के द्वारा हो जाएगा राइट गगन करेट्स पूर्ट जीपीस सिगनल एरर्स पॉस्ट बाइट लोनोस्पेरिक डिस्टरबंशिस टाइमिंग और विड सब्सक्राइब करता है उसके अलावाद जो सेटलेट जो भूम रहे है स्पेस के अंदर उनकी हेल्थ के बारे में भी वह वीटल इंप्रमेशन प्रवाइट करता है साइंटिस को राइट टीक अगन है कगन एक स्पेस बेस्टम है जो इस रो और एरपोट और इंडिया के द सब्सक्राइब करता है राइट ओके तो आई थिंग यह पूरी नियुस के अंदर आपको समझ में आया होगा अरे गगन को यूज करने वाला बेली एल्लाइन को बनींग इंडिय को राइट ओके और गगन कैसे वर्ग कता है उसके बारे में बात करें तो गगन कंजिसन तो स अब बहुत सारी जगा पे इंडियन रेफरेंस टेशन इस्ताब्लीश किये गये है जो गैदर करता है जीपीएस के सटिलेट इस डेटा को अब मास्टर स्टेशन इंडियन मास्टर कंट्रोल सेंटर कलें सटेशन अध्यूर्ण परम दो रेफरेंस टेशन ओंडेटियर GPS data के दोढ़ा जो जीतना भी data collect किया गया है उसको फिर collect करता है Indian Master Control Center रहेट फिर देख्टेटे डिफरेंशल मेंशेंजी आ अप लिंक्तु वाया दा इंड्यन अपलिंक्स्टेशन and the Indian broadcasted and then broadcasted on the signal from the three geosteastery satellites G-set 8, G-set 10 and G-set 15 यह जो master control center के उपर से जो data आया जो corrected message आया उसको फिर कहां पर uplink किया जाता है Indian uplink station के उपर फिर उसको broadcast किया जाता है जो तीन satellite communication के लिए use होता है G-set 8, G-set 10 and G-set 15 उसके अंदर information on this signal is compatible with the basic GPS signal structure which means any space-based augmentation system enabled GPS receiver can be read this signal then to wagon system इस तरीके से work करता है सबसे पहला data GPS का data जो collect होता हुआ कहां पर जाएगा Indian reference station के उपर Indian reference station से collect होता हुआ data जाएगा Indian master console general के उपर फिर जो collected data है वो uplink किया जाएगा Indian uplink station के अंदर और फिर उसको satellite के अंदर broadcast किया जाएगा G-set 8, G-set 10 और G-set 15 के अंदर तो एक wagon system के बारे में आपको पूरा पता चाल गया होगा जब next news करते है हमानी next news है कि अभी recently MSME sustainable certification scheme को launch किया गया है हमारे जो ministry of MSME है नारेंट तुराने के दौरा एक scheme launch किये गई है MSME sustainable certification scheme this scheme will be facilitated and enable the MSME to adopt the zero defect, zero effect practices कि MSME को enable करेगा इस scheme to adopt zero defect, zero effect practices को adopt करने के लिए under this scheme MSME will be motivated and incentivized for the Z certification Z certification मतलब zero defect, zero effect practices के लिए तो अगर वो zero defect, zero effect वाले product बनाएगे तो उनको incentivize किया जाएगा उस MSME को right and while they will be encouraged to become the MSME champions और जो भी MSMEs zero product वाले चीज़ा बनाएगे उनको MSME champions के तरक पे recognize किया जाएगा by the Z certification the MSME will be able to reduce the wastages, enhance the environmental consciousness, increase the productivity between optimally use the national resources, save energy, expand their markets, it is easy तो ये Z certification के अंदर ये सभी चीज़े count की जाएगी कि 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 तरीके से zero defect, zero effect अभी zero defect तो चलो बराबर के defective चीज़े आपको produce नहीं करने हैं लेकिन zero effect मतलब जो आप चीज़ produce करते हो उसका environment के उपर खतरनाक effect नहीं होना चाहिए तो जेर certification आपको तभी मिलेगा जब आप wastage को reduce करते हो, enhance the environmental consciousness को आप बढ़ावा देते हो productivity को increase करोगे, natural resources को optimally use करोगे, energy को save करोगे तभी आपको मिलेगा, अभी आप year certification की बात करें, that is a certification for the MSME that has been introduced towards the MSME industries to manufacture the goods in India with the zero defects so that the goods that are exported are not refunded due to the bad quality, अगर हम zero defect वाने goods को produce करेगे, अगर हम उस goods को export करेगे तो फिर वो refund नहीं आए, return नहीं आएगा due to the bad quality, वो return नहीं आना चाहिए right, the certified good must be also ensure the zero effect, zero defect तो है, zero effect को भी ensure करना है meaning the good student have a negative effect on the environment, environment के उपर वो good जो आपने produce किया, वो negative effect, मतलब वो ज़्यादा emission करता होगा नहीं होना चाहिए right, तो अगर आपने zero defect और zero effect achieve किया है तभी आपको zero certification मिलेगा right, the aim of the rating is to improve the process and move up the assessment model और assessment model के अंदर उनको चार पांच क्रेगरी के अंदर डिवाड किया जाएगा पूरी MSM is industries को कि bronze, silver, gold, diamond and platinum rating product will be varied for the four years period आपको जो भी rating मिला होगा वो चार साल के लिए varied होगा और quality council of the India will be carrying out all the surveillance जो audit करने वाली हो को करेगा quality council of India यह पूरी scheme के अंदर में और under the scheme MSM will be receive the subsidies according to the following structure on the Z certification MSM को किस हिसाफ सबसेडी मिलेगी अगर उसको Z certificate मिला है तो small enterprise को 60% subsidy मिलेगी, micro enterprise को 80% और medium enterprise को 50% यहाँ पे subsidy मिलेगी अगर उन्होंने Z certification achieve किया है तो an additional 10% subsidy will be provided to the MSME that are owned by the women or SCST interveners or the MSME that are located in the Northeasters, Himalayas and Aspirational Districts and the Island Territories तो यह जो MSME से जो इस जगह पे located है और MSME women ST और SC category इंटर्पिनर्स से भी जो बिलोंग करती है तो उनको 10% additional subsidy मिलेगी और उसके अलावा additional subsidy of the 5% for the MSME which are the part of the Sphurti or the micro and small enterprise cluster development program तो अगर यह Sphurti program का MSME कोई part है तो उसको 5% addition subsidy मिलेगी रूपिस 10,000 limited purpose joining reward will be also be offered to the MSME once they take the Z pledge अगर कोई MSME उनको Z certificate नहीं लेकिन Z के लिए pledge लेता है तो उस MSME को 10,000 रूपिस का जो joining reward मिलता है वो मिलेगा और अब तो रूपिस 5,000,000 per MSME will be provided for the purpose of the consultancy and the hand-holding support under the Z certification so as to assist them to move towards the solutions of the zero defect, zero effect यहापे additional 5,000,000 का support यह किया जाएगा for the purpose of the consultancy and hand-holding support under the Z certification Z certification मदब zero defect और zero effect करने के लिए MSME इसको 5,000,000 तका financial support प्रवाड़ किया जाएगा to assist them to move towards the solutions of the zero defect और zero effect तो 5,000,000 तक का यहापे financial support प्रवाड़ किया जाएगा और small enterprise को 60% subsidy, micro enterprise को 80%, medium enterprise को 50% अगर उनके पास zero certificate है तो यह certificate जो रेटिंग है 5 category bronze, silver, gold, diamond and platinum और यह जो rating है चार साल तक valid रहेगा और यह certification scheme की ने लांच की है ministry of MSME ने राइट, तो I think इस news आपको समझ में आई होगे next news करते हैं हमरी next news है कि अभी recently RBI ने mandate किया है borrowers with the exposure of rupees 5 करोण and above to obtain the LEI सबसे पहले हम समझते हैं कि LEI क्या है और RBI का यह news क्या है तो अभी recently RBI ने mandate किया है non-individual borrowers with the aggregate exposure of 5 करोण and above from the banks and the financial institutions should be obtained the legal entity identifier RBI ने बोला कि जो भी non-individual borrowers है कि जिन्होंने अभी तक exposure ले रखा है exposure मतब लोल ले रखा है कितना पांच करोण से ज्यादा ले रखा है या फिर आगे लेने वाले हैं उनको अभी अग्टेन करना पड़ेगा legal entity identifier अभी यह legal entity identifier एक 20-30 का एक यूनिक कोड़ है जैसा IFSC कोड़ कैसा होता है उसी तरह यह 20-30 का एक यूनिक कोड़ है उसी तरह यह जो लोग लीगल entity identifier है जो ग्लोबल लेगल के उपर जो भी इतानेशन होता है उसको ट्रेक करने के लिए तो इसकी लिए जब यह लॉँच हुआ था तब ऐसा प्रावदान था कि जिसका एक्सपोजर जिन्होंने लोन लेके रखा है 500 करोड से ज्यादा उनको ह अप्टेन करने पड़ेगा लीगल entity identifier लेकिन धीर धीर फिर उसको यह amount को कम करके अभी तक 50 करोड था जिसका 50 करोड से ज्यादा एक्सपोजर है उनको LEI को अप्टेन करना पड़ेगा लेकिन अभी recent news में RBA ने बताया कि अभी अगर आपका loan exposure 5 करोड से ज्यादा है तो यूज किया जाता है और legal entity identifier प्रोवाइड कौन करवाता है तो local operating unit हर एक country के अंदर local operating units होती है और यह local operating units किसके अंदर में काम करती है global legal entity identifier foundation glyph के अंदर में काम करती है रहे हर एक country के अंदर एक local operating unit होती है अगर आपका exposure ऐसा ने कि एक ही bank से आपने 5 करोड का loan लिया अलग- पांच करोड से उपर हो गया तो आपको local operating unit से legal entity identifier obtain करना पड़ेगा राइट ओके और यह कब तक आपको obtain करना पड़ेगा उसका भी time limit RBA ने दिया है कि अगर आपका exposure 25 करोड से ज्यादा है तो आपको 30 April 2030 तक legal entity identifier obtain करना पड़ेगा अगर आपका 110 करोड से 25 करोड तक का है त आपको 30 April 2024 तक आपको यह legal entity identifier लेना पड़ेगा और अगर आपका exposure पांच करोड और 10 करोड के बीच में है तो आपको 30 April 2025 तक यह legal entity identifier obtain करना पड़ेगा राइट ओके तो अर्बी ने चुई directions दी है वह कौन से act के अंडर में दी है तो under the section 21 35a and section 56 of the banking regulation act 1949 section 45 J A and 45 L of the RBI Act 1934 and section 30 A of the National Housing Bank Act 1987 and section 6 of the factoring regulation act 2011 इतने act के according RBI ने यह mandate जारी किया है और यह 20 रिस का unit code है उसमें 20 रिस क्या indicate करते है तो character 1 to 4 जो represent करता है कि कस्टमर कौन से एलो यू से कस्टमर ने यह legal entity identifier obtained किया है फॉर एक्जमपल IPC code के अंदर कैसा SBA ही एंड लिखा है तो आपको पता चल जाता है कि यह आपके account SBA के अंदर है उसी तरह यह character जो 1 to 4 जो character होगे वो कोई एक country के एलो यू को रिपेजन करते होगे तो पता चल जाता है कि कस्टमर कौन से country से बिलों करता है राइं character 5 to 6 वो two reserved characters set as a 0 अभी अपने IPC code के अंदर भी बहुत सारे 0 देखे होगे यह 0 क्यों होते है विजिकली की for example यहां पर 99 for example हमारा IPC code 456789 लिजिट का है और 99 कस्टमर ने IPC code एच्जिव कर लिया राइट ओके और यहां पर अगर मैंने 0 नहीं रखा होता डिरेक्टली ऐसा लिखा होता कि SBIN 1999 तो अभी मुझे बताओ कि अभी 100 वा जो कस्टमर आएगा तो उसके लिए अगर मैं मुझे उसको इंडिकेट करना है तो मुझे फिर IFAC code की length को चेंज करना पड़ेगा राइट फिर 100 मतलब 3DD की अगर लाइन कंप्रेट होगे तो जैसे अभी 99 कस्टमर के बाद 100 वा कस्टमर आएगा ना तो एक यहां पर एड हो जाएगा और यह 100 वा कस्टमर ऐसे हो जाएगा राइट समन में आया तो उसके लिए यहां पर रिजर्ग किया गया है 5 और 6 नमर के चेंटर्स को 7 तू 18 नमबर जो चेंटर्स है वह सिरेल नमबर दी पशेंट करते हैं अगर आपका 18 वा मका करेक्टर वन है तो उसके बाद कॉन आएका तो मतलब एक स्रेल नमर भी प्रेशन करता है और नैंटीन टू ट्वेंटी जो चैक डिए होते हैं जो हरे कस्टमर के डिफरेंट होगे तो इसमें ऐसा जरूरी नहीं कि चैकर नमबर ही हो सिंबोल नमबर अल्फाबेट कुछ भी हो सकता है तो आपको इन्यूस में समझ में आया होगा एट ट्वेंटी कोर्स किस तरीके से बाइफर्केट होते हैं कौन उसको रेगुलेट करता है लोकल ऑपरेटिंग यूनिट क्या है वह आपको पता चल गया होगा एलियाई कहां से अगर आपका एक्सपोजर ज्यादा है तो आपको आज की न्यूस के अंदर समझ में आया होगा तो थैंक्यू फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स लेक्चर के अंदर तिल देन बाइबाइबाइट टेक केर